नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है अभूतपूर्व संगठनकर्ता महात्मा नारायण स्वामी। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। आइए विषय की ओर चलते हैं। आज हम बात करने वाले हैं अभूतपूर्व संगठनकर्ता महात्मा नारायण स्वामी के बारे में। उत्तर प्रदेश में एक जिला आता है जिसका नाम जौनपुर है। इस ज़िले में ही एक गांव जिसका नाम सिंगापुर है। इस गांव को धन्य गांव इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस गांव में एक सरकारी कर्मचारी सूर्य प्रसाद जी निवास करते थे। उनके यहाँ बसंत पंचमी 1926 विक्रमी को एक अत्यंत तेजस्वी बालक ने जन्म लिया। इस बालक का नाम नारायण प्रसाद रखा गया। यह बालक आगे चलकर एक अद्भुत संगठन करने वाला विशेष व्यक्तित्व का धनी बना, जिसे महात्मा नारायण स्वामी के नाम से जाना गया। इस बालक की शिक्षा का आरंभ पहले हाथरस फिर अलीगढ़ में हुआ। इन्हीं दिनों वहीं पर स्वामी दयानंद सरस्वती जी के दर्शनों का सुअवसर भी इनको मिला। किंतु तो भी इस बात का आजीवन दुख बना रहा कि आप अपने अध्यापक के बहकावे में आकर स्वामी जी के उपदेशों को ना सुन सके। जो ही आपका विवाह हुआ, इसके लगभग साथ ही पिताजी का देहांत हो गया। इस कारण नौकरी के लिए यत्न जो शीघ्र ही मुरादाबाद में मिल गई। इस नौकरी के बाद मध्य मुरादाबाद में ही यह सौभाग्य भी मिला कि आप जैसे अनथक अभूतपूर्व संगठनकर्ता, सिद्धांतनिष्ठ व्यक्तित्व का धनी यह व्यक्ति आर्य समाज की शोभा बढ़ाने के लिए आर्य समाज के साथ जुड़ा। यहाँ रहते हुए आपने खूब स्वाध्याय करके स्वयं को उत्तम आर्य समाजी के रूप में तैयार किया। आप में आर्य समाज के प्रति अद्भुत लगन पैदा हो चुकी थी। इस कारण आप आर्य समाज की खूब सेवा करने की अभिलाषा मन में संजोए हुए थे, किंतु इस मार्ग में परिवार आपके लिए बाधक बना हुआ था। अकस्मात एक दिन आपकी पत्नी का देहांत हो गया। इसके कुछ ही समय पश्चात दोनों संतानों का देहांत हो गया। इन तीनों के देहांत से आपको दुख तो हुआ, किंतु आपको आर्य समाज का कार्य करने के लिए सारी बाधाएं दूर हो गई। आगे आर्य समाज का कार्य करने का मार्ग खुल गया। अब आप एकाग्रचित्त होकर नियम पूर्वक आर्य समाज के लिए अत्यधिक समय देने लगे। आर्य प्रतिनिधि सभा का कार्यालय इन दिनों मुरादाबाद में ही था। इस कारण आप सभा के कार्यालय का कार्य भी करने लगे। सभा का मुख्य पत्र जो कि बाद में हिंदी का हो गया, उसको बदलकर आर्य मित्र कर दिया गया। उस पत्र का संपादन का कार्य भी आपके कंधों पर था, जिसे आपने बड़ी कुशलता से संभाला। आपका प्रारंभिक नाम नारायण प्रसाद था। अब आप इस नाम से जाने जाने लगे। आपकी मेहनत और ईमानदारी के कारण सरकार आपको ऊंचे से ऊंचा पद देने को तैयार थे, किंतु आर्य समाज के साथ आपको इतना प्रेम अनुराग था कि आप इस अवसर का लाभ ना उठा सके। पेंशन की चिंता छोड़कर पेंशन के योग्य बनने के समय पूर्व ही सरकारी पद का त्याग कर दिया आपने। आर्य समाज की सेवा को ही एकमात्र ध्येय बना लिया। इस ध्येय की पूर्ति के लिए कटिबद्ध हो गए। आपने गुरुकुल वृंदावन के आचार्य के रूप में पदभार संभाला, किंतु अपनी योग्यता के कारण कुछ ही देर में इस गुरुकुल के मुख्य अधिष्ठाता बन गए और विकास के नाम पर यह गुरुकुल साधारण सी झोपड़ी के समान था, किंतु आपकी मेहनत के कारण गुरुकुल उस समय की गुरुकुलीय शिक्षण संस्थाओं में अग्रणी बन गया।
1919 में आपके जीवन में 50 वर्ष पूर्ण होते ही ऋषि की बताई गई व्यवस्था के अनुसार आपने वानप्रस्थ की दीक्षा ले ली। अब आप नैनीताल आ गए। यहाँ के रामगढ़ नामक स्थान पर नारायण आश्रम स्थापित किया और यहाँ निवास करते हुए तप करने लगे, आर्य समाज की सेवा करते रहे। यहाँ पर रहते हुए अभी से कुछ समय ही हुआ था कि आपने संन्यास की दीक्षा भी ले ली। संन्यास लेने पर आपका नाम नारायण स्वामी रखा गया। सन 1908 ईस्वी में सार्वदेशिक आर्य प्रतिनिधि सभा की स्थापना हुई। आपकी लगन और मेहनत प्रवृत्ति को देखकर 1910 में आपको इस सभा का मंत्री बना दिया गया। आपने इस पद पर रहते हुए अपनी संगठन कुशलता, विद्वत्ता के साथ जो प्रचार का कार्य किया, उसकी सफलता इस बात से स्पष्ट होती है कि सन 1923 में आपको इस सभा का प्रधान बना दिया गया। प्रधान पद पर रहते हुए भी आपने अपने समाज की खूब सेवा की, प्रचार का कार्य किया और करवाया। दस वर्ष तक निरंतर इस पद पर रहते हुए सेवा करते रहे। सार्वदेशिक आर्य सभा प्रतिनिधि सभा का भाग पद जो ही आपने त्यागा तो ही महर्षि दयानंद की अर्धशताब्दी मनाने का सभा ने निर्णय ले लिया। आपने संगठन के कौशल को आपके देखते हुए समारोह के आप कार्यकारी संयोजक बना दिए गए। इस आयोजन में आपकी कुशाग्र बुद्धि के साथ ही अद्वितीय संगठन प्रबंध पाटुता भी दर्शन देखने को मिली। निवास, भोजन, कार्यक्रम स्थल की व्यवस्था जो कि तीन लाख से अधिक लोगों के लिए था, आपकी कार्यकुशलता का ही स्वयं बोलकर परिचय दे रहा था। जब अजमेर में स्वामी जी के निर्वाण की अर्ध शताब्दी हुई तो यहाँ भी इन सब व्यवस्थाओं में भी आपकी कुशलता की झलक दिखाई दी। हैदराबाद निज़ाम ने जो आर्यों और हिंदुओं के प्रति अत्याचार का रवैया अपनाया, बार बार बातचीत करने पर भी इसमें कुछ परिवर्तन नहीं आया, तो सन उन्नीस सौ उनचालीस में सार्वदेशिक आर्य प्रतिनिधि सभा ने यहाँ सत्याग्रह के रूप में एक जबरदस्त सत्याग्रह आंदोलन चलाने की घोषणा कर दी। इस सत्याग्रह में जाना एक प्रकार से मौत के मुंह में जाना था। मौत के मुंह में सबसे पहले जाने का निर्णय आपने लिया और आपके नेतृत्व में सत्याग्रही जत्था हैदराबाद रवाना हुआ। आप सहित इस जत्थे के आर्य लोगों ने हैदराबाद में सत्याग्रह किया, गिरफ्तारियां दी। इनके पीछे सत्याग्रह के लिए जाने वाले हजारों आर्य वीरों की भीड़ उमड़ पड़ी। इस कारण निज़ाम को झुकना पड़ा। आर्यों की इस सभा की मांगे मान ली गई। आप लोग सफलता के साथ ही विजय होकर वापस लौटे। हैदराबाद निज़ाम के अन्याय का रंग जब सिंध के मुस्लिम शासक पर चढ़ा तो उसने भी अधिकार क्षेत्र में सत्यार्थ प्रकाश पर प्रतिबंध लगा दिया। तो आपने अनेक आर्यवीरों के साथ सत्यार्थ प्रकाश हाथ में लेते हुए सिंध राज्य में प्रवेश किया। आपके साहस के सामने सिंध की मुस्लिम सरकार को किंचित मात्र भी साहस न हुआ कुछ भी कार्रवाई करने का। वह अपने आपको इस समय असहाय अनुभव कर रही थी। इस प्रकार सिंध में भी आपकी योग्यता कुशाग्रता के कारण आर्यों की विजय हुई। आप जब इस प्रकार के आर्य समाज के विभिन्न आयोजन होने लगे हुए थे, उस समय बहुत कम समय मिलता था, तो भी बीच बीच में कुछ समय निकाल कर अनेक उच्च कोटि की पुस्तकें भी लिख डाली। इस प्रकार के उत्तम संगठनकर्ता, उत्तम प्रचारक, उत्तम लेखक होने के साथ साथ ही स्वामी जी एक अच्छे योगी भी थे। जब उन्नीस सौ इकतीस में बरेली में दूसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ तो अध्यक्षीय भाषण में आपके संगठित दृष्टि से अत्यंत मार्मिक और प्रेरक विचार दिए। आज के पद लोलुप नेताओं को स्वामी जी के सम्मेलन के उद्बोधन को अपने विचारों से इनके सीख लेनी चाहिए। इस सम्मेलन के संपन्न होने के बाद बरेली में ही 15 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, अर्थात देश की स्वाधीनता के मात्र दो महीने पश्चात ही आपका देहांत हो गया। ऐसा लगता है कि मानो आप देश की स्वाधीनता होने की प्रतीक्षा ही कर रहे थे। ओम। आज के इस लेख के लेखक हैं डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। इस तरह के अन्य लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए उसकी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। अपने कीमती सुझाव कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।